Hello friends, welcome to my StudyFit channel. दोस्तों, आज का टॉपिक है खेल मनोविज्ञान का अर्थ एवं परिभाषा और इसको प्रभावित करने वाले कारक। ये वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके फिजिकल एजुकेशन एग्जाम के लिए। इसके अंतर्गत जितने भी टॉपिक्स आते हैं हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है। तो आज मैं इसमें बात करूंगी इसके अर्थ, परिभाषा, प्रभावित करने वाले कारक। खेल मनोविज्ञान वह विज्ञान है, इसमें खेल एवं क्रियाओं के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। जैसे मनोविज्ञान में मानव पशु व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, उसके सामाजिक, शारीरिक, पशु, प्रयोगात्मक, बाल, व्यक्ति, मतलब हर एक प्रकार से अध्ययन किया जाता है। उसी प्रकार जैसे मानव पशु के व्यवहार में मनोविज्ञान का अध्ययन किया जाता है, उसी प्रकार खेल मनोविज्ञान का अध्ययन खेलों की क्रियाओं में किया जाता है। जैसे खेल मनोविज्ञान खेल कराते समय बच्चों के मनोवैज्ञानिक रूप से क्या इफेक्ट पड़ रहा है और उसकी सोच का बहुत अंतर पड़ता है, क्योंकि बालकों में जब प्रतियोगिता होता है तो उसके अंदर द्वंद्व प्रतिद्वंद्व प्रक्रिया चलता रहता है कि हार होगा या जीत होगा या क्या होगा। ठीक है, तो इस चीज को मनोवैज्ञानिक रूप से उसको सुदृढ़ करने के लिए, मजबूत करने के लिए खेल मनोविज्ञान का प्रयोग किया जाता है। तो खेल मनोविज्ञान के प्रभावित करने वाले कारक क्या है? सबसे पहले बात करेंगे कि खेल मनोविज्ञान की प्रकृति क्या है। खेल मनोविज्ञान जो है कला और विज्ञान दोनों है। ठीक है, कला और विज्ञान दोनों है, क्योंकि ये खेलना और अपना अपने तरह से स्किल को सीखना, उसका प्रदर्शन करना एक कला है। अब विज्ञान इसलिए है कि विज्ञान तर्क संगत, क्रमबद्ध, एक सटीक जानकारी होता है। ठीक है, उस इसी प्रकार खेल में भी समस्त गेमों के मेजरमेंट से और समस्त गेमों के एक निश्चित रूल होता है, एक निश्चित तरीके होते हैं। ठीक है, जो सभी जगह से प्रमाणित होता है, इसलिए वो विज्ञान भी है। ठीक है, इस प्रकार खेल मनोविज्ञान की प्रकृति कैसी है? कला एवं विज्ञान दोनों है। ठीक है, एक क्वेश्चन यहाँ से ही बन जाता है। नेक्स्ट है खेल को प्रभावित करने वाले कारक। ये बार बार क्वेश्चन पूछता है कि प्रभावित करने वाले कारक, तो अपने सोचे खेल को प्रभावित कौन कौन से कारक करेंगे? मनुष्य की आयु, बच्चे का लिंग, मौसम, भौगोलिक स्थिति, वंशानुक्रम, वातावरण, भौगोलिक स्थिति वही हुआ, आर्थिक स्थिति, संवेगात्मक और राजनीतिक। ठीक है, ये सब चीजें खेल को प्रभावित करते हैं। ठीक है, आयु, एक छोटे बच्चे को जो आप सिखाएंगे, एक परिपक्व अवस्था में जो बच्चों को सिखाएंगे उसमें अंतर रहेगा, इसलिए इसको सीखने में वो प्रभावित कर रहा है। लिंग, लड़कियों और लड़कों में सीखने के कौशल के में अंतर पाया जाता है, लिंग भी प्रभावित करता है। मौसम, अच्छा मौसम नहीं है, खराब मौसम है, आपकी कार्यक्षमता घटता है, अधिक गर्म स्थान पर कार्यक्षमता घटता है, सामान्य स्थिति में कार्यक्षमता बढ़ता है, ठीक है। तो ऐसे इस तरीके से मौसम भी प्रभावित करता है। भौगोलिक स्थिति, वातावरण जो है ये भी प्रभावित, वंशानुक्रम, कोई कोई चीजें होती है जो हमारे वंशानुक्रम से मिलती है। आर्थिक स्थिति, संवेगात्मक यानी जो मनोवैज्ञानिक स्थितियां होती हैं, बच्चों के मन में अंतर्द्वंद की भावना, हार जीत की भावना, ऊंच नीच की भावना, ये सब चीजें भी खेल को प्रभावित करती हैं। एंड राजनीतिक कारण भी खेल को प्रभावित करती हैं। तो ये था खेल को प्रभावित करने वाले कारक: आयु, लिंग, मौसम, भौगोलिक स्थिति, वंशानुक्रम, आर्थिक स्थिति, संवेगात्मक स्थिति, राजनीतिक स्थिति, ठीक है। अब मैं बात करूंगी खेल मनोविज्ञान की परिभाषा के बारे में। और जितने भी परिभाषा है सभी वेरी इंपॉर्टेंट है, सभी को ध्यान से सुनिएगा और हो सके तो नोट्स भी कर लीजिएगा, नोट भी कर लीजिएगा, ठीक है। सबसे पहले बात करूंगी जॉन लूथर की परिभाषा। जॉन लूथर ने क्या कहा है कि खेल मनोविज्ञान एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर खेल के समस्त क्षेत्रों में निष्पादन सीखने और उसके सहकारी व्यवहार को के मनोवैज्ञानिक तथ्यों और सिद्धांतों को लागू करने का प्रयास किया जाता है। तो जॉन लूथर की इस परिभाषा में आपको की पॉइंट पकड़ना है कि समस्त क्षेत्रों में निष्पादन सीखने, ठीक है, समस्त क्षेत्रों में निष्पादन सीखने, इस की पॉइंट को पकड़ना है। ये जहां पे आ जाए जान लीजिए जॉन लूथर की परिभाषा है, ठीक है। नेक्स्ट परिभाषा है के एम बंस। इनका कहना है कि खेल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जो कि खेल में भाग लेने वाली किसी व्यक्ति की शारीरिक योग्यता से सरोकार रखती है, ठीक है। तो इनका कहना है कि खेल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जो कि खेल में भाग लेने वाले किसी व्यक्ति की शारीरिक योग्यता से सरोकार रखती है, यानी कि ये शारीरिक योग्यता को ज्यादा महत्वपूर्ण माने हैं, इसलिए शारीरिक योग्यता शब्द जहां पे आ जाए वो के एम बंस की परिभाषा है। नेक्स्ट परिभाषा है, वेरी इंपॉर्टेंट परिभाषा है, क्लार्क एंड क्लार्क। इनका कहना है कि खेल मनोविज्ञान एक व्यवहारिक मनोविज्ञान है। वह खेल और शारीरिक क्रियाओं में व्यक्तित्व, संवेगात्मक और प्रेरणात्मक पहलुओं से अधिक संबंधित है। वह मनोविज्ञान विज्ञान में प्रयुक्त अनेक तकनीकों का प्रयोग करता है। तो ये व्यवहार शब्द को पर ज्यादा जोर देते हैं, ठीक है। जहां भी व्यवहार शब्द आ जाए ज्यादातर वो परिभाषा क्लार्क एवं क्लार्क का ही रहेगा, ठीक है।
नेक्स्ट परिभाषा है जो कि बहुत बार पूछा जाता है, जिंजर की परिभाषा कि खेल मनोविज्ञान एथलेटिक में व्यवहार की खोज करता है। ठीक है, खेल मनोविज्ञान एथलेटिक में व्यवहार की खोज करता है। ठीक है, तो एथलेटिक में व्यवहार की खोज जहां आए वहां जिंजर की परिभाषा। एंड नेक्स्ट परिभाषा इसी से मिलती जुलती है कि सिंगर की परिभाषा कि खेल मनोविज्ञान एथलेटिक में व्यक्ति के व्यवहार की खोजबीन करता है। ठीक है, जबकि जिंजर की परिभाषा क्या है कि एथलेटिक में व्यवहार की खोज करता है, और सिंगर की परिभाषा क्या है, एथलेटिक में व्यक्ति के व्यवहार की खोजबीन करता है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, जिंजर की परिभाषा में क्या है कि एथलेटिक में व्यवहार की खोज करता है, जबकि सिंगर की परिभाषा में है कि एथलेटिक में व्यक्ति के व्यवहार की खोजबीन करता है। ठीक है, एक जिंजर की एथलेटिक में व्यवहार की खोज और सिंगर की परिभाषा व्यक्ति की एथलेटिक में व्यक्ति की व्यवहार की खोज, बस इतना याद रखिएगा। एंड नेक्स्ट है रूसो की परिभाषा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इनका कहना है कि खेल एक सृजनात्मक प्रक्रिया है। बस ये परिभाषा हमेशा पूछा जाता है, खेल एक सृजनात्मक प्रक्रिया है, इस किसने दी है? तो रूसो ने। और ये प्रकृतिवादी, प्रकृतिवाद के जनक रूसो ही है। ठीक है, एक प्रकृतिवादी विचारधारा के हैं। एंड ये कहते हैं कि खेल नैसर्गिक है यानी प्राकृतिक है तथा प्रकृति ने इसे शरीर के साथ साथ इंद्रियों के विकास के साधन के रूप में प्रस्तुत किया है। तो ये दोनों परिभाषा वेरी इंपॉर्टेंट है रूसो का। तो रूसो का ये परिभाषा जरूर जरूर ध्यान में रख लीजिए। क्या क्या कहे हैं कि रूसो कहे हैं खेल एक सृजनात्मक प्रक्रिया है। ठीक है, और क्या दूसरा परिभाषा दिए हैं, खेल नैसर्गिक यानी प्राकृतिक है तथा प्रकृति ने इसे शरीर के साथ साथ इंद्रियों के विकास के साधन के रूप में प्रस्तुत किया है। इंद्रियों के विकास के साधन के रूप में। और जहाँ प्राकृतिक शब्द आ जाए, नैसर्गिक शब्द आ जाए, वहां रूसो की परिभाषा होगी। नेक्स्ट परिभाषा है नन की, इनसे मिलता जुलता है रूसो से। इनका कहना है कि खेल व्यक्ति की सृजनात्मक गतिविधियों की गंभीर अभिव्यक्ति है, जबकि रूसो ने कहा है कि खेल एक सृजनात्मक प्रक्रिया है। सृजनात्मक प्रक्रिया जहाँ है रूसो की अभिव्यक्ति की सृजनात्मक गतिविधियों की गंभीर अभिव्यक्ति जहाँ है वो नन की परिभाषा। ठीक है, तो इस प्रकार के सिमिलर परिभाषाओं को ध्यान में रखना है, इसलिए इसी प्रकार की परिभाषा पूछा जाता है। एंड रास का क्या कहना है, इनका कहना है कि खेल एक आनंददायक, स्फूर्तिदायक, सृजनात्मक प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति अपनी पूर्ण रूप से अभिव्यक्ति करता है। ठीक है, तो इनके में क्या है कि इसको आप याद कर सकते हैं, आनंददायक, स्फूर्तिदायक, सृजनात्मक प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति अपनी पूर्ण रूप से अभिव्यक्ति करता है। तो जिसे पूर्ण रूप से अभिव्यक्ति शब्द आ जाए वहां के रॉस की परिभाषा है। नेक्स्ट परिभाषा है मैकडूगल की।
इनका कहना है जीव संरक्षा अभिवृद्धि अभिवृद्धि और विकास के एक महत्वपूर्ण तथ्य हैं। क्या कह रहे हैं? जीव संरक्षा जो है अभिवृद्धि और विकास के एक महत्वपूर्ण तथ्य हैं। एक और परिभाषा इनका है कि खेल एक सामाजिक क्रिया है जिसकी जड़ें निसर्गों जो मूल चालक होते हैं में स्थित होती है। तो ये परिभाषा इंपॉर्टेंट है। खेल एक सामाजिक क्रिया है, जहां भी सामाजिक क्रिया शब्द आ जाए वहां मैकडूगल की परिभाषा है। खेल एक सामाजिक क्रिया है जिसकी जड़ें जो है निसर्गों में स्थित होती हैं। निसर्गों यानी जो प्राणी व्यवहार के मूल चालक होते हैं, जो जन्मजात होते हैं, ठीक है, उसमें स्थित होती हैं। नेक्स्ट परिभाषा है कार्ल ग्रूस की। इन्होंने कहा है कि खेल जीवन व्यवहार के लिए तैयारी है। वेरी इंपॉर्टेंट परिभाषा है ये कार्ल ग्रूस की कि खेल जीवन व्यवहार के लिए तैयारी है। जहां भी व्यवहार के लिए तैयारी हो जाए वहां पे कार्ल ग्रूस की परिभाषा है, क्योंकि कार्ल ग्रूस ने भविष्यदर्शी की धारणा का सिद्धांत दिया है। ठीक है, आगे चलकर उसके बारे में बताऊंगी। ठीक है, तो भविष्य के बारे में अगर जहां भी बात हो, जहां तैयारी की बात हो, वहां कार्ल ग्रूस की परिभाषा या कार्ल ग्रूस से संबंधित होगा, इसको ध्यान में रखिएगा। एंड नेक्स्ट परिभाषा है प्लेटो की। इनका कहना है, ये परिभाषा इनका वेरी इंपॉर्टेंट है। इनका कहना है कि बालक को दंड की अपेक्षा खेल द्वारा नियंत्रित करना चाहिए। ठीक है, क्या कहते हैं कि बालक को दंड की अपेक्षा खेल द्वारा नियंत्रित करना अधिक अच्छा है। ठीक है, क्योंकि खेल द्वारा नियंत्रित करने से उसकी शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक विकास होता है, सामाजिक विकास होता है। ठीक है, तो ये परिभाषा वेरी इंपॉर्टेंट है कि बालक को दंड की अपेक्षा खेल द्वारा नियंत्रित करना चाहिए अधिक अच्छा है। ये परिभाषा किसकी है? तो प्लेटो की। ठीक है, नेक्स्ट परिभाषा है जीन पियाजे। जीन पियाजे का जब भी नाम आए तो जान लीजिएगा संज्ञानात्मक, यानी कि ये संवेदी शब्द का ज्यादा प्रयोग करेंगे और संवेदनात्मक शब्द का ज्यादा प्रयोग करेंगे, ज्ञानात्मक शब्द का ज्यादा प्रयोग करेंगे, तो वहां पे संवेदी जीन पियाजे का परिभाषा होगा। इनका कहना है कि खेल का आरंभ मनुष्य के संवेदी गामक विकास क्रिया से होता है। खेल से ही बालक बाह्य वातावरण से अपना संबंध स्थापित करता है। बालक को खेल से सकारात्मक आनंद प्राप्त होते हैं। तो दोस्तों ये था खेल मनोविज्ञान की परिभाषा, अर्थ, उस, उसकी प्रकृति, खेल को प्रभावित करने वाले कारक एंड उसकी परिभाषा। तो ये जितने भी परिभाषा है सब के सब वेरी इंपॉर्टेंट हैं और इसमें से कोई भी परिभाषा पूछ सकता है। ठीक है, तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। एंड नेक्स्ट टॉपिक होगा हमारा खेल पर आधारित शिक्षण विधियां, जिसमें से वेरी इंपॉर्टेंट विधियां हैं जैसे कि डाल्टन विधि, वाल्चर विधि, मॉन्टेसरी विधि, हॉलिस्टिक विधि, किंडरगार्टन विधि, प्रोजेक्ट विधि, ये सब का वर्णन करूंगी।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, जिसे जिनको भी ये वीडियो की ज़रूरत हो, इस टॉपिक की ज़रूरत हो, उसको मिल सके। तो यदि आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।